हेलो एवरीवन, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kashmiri chicken masala की रेसिपी। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत डिलीशियस बनती है। इसकी ग्रेवी जो है बहुत स्मूथ, सिल्की, क्रीमी क्रीमी होती है। chicken भी बहुत सॉफ्ट और जूसी बनते हैं, बहुत मज़े की लगती है। तो चलिए झटपट से ये रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर chicken ले लिया है, 500 ग्राम chicken है जिसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। उसमें आधा कप दही डाल देते हैं। दही ज़्यादा खट्टी ना हो, ना ज़्यादा मीठी हो, नॉर्मल वाली दही होनी चाहिए। आधा टी स्पून मैंने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और अब इसे अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। ये स्टेप करने की वजह से हमारे chicken जो है वो बहुत सॉफ्ट और जूसी बनते हैं। तो इसे मिलाकर आधे घंटे के लिए इसी तरीके से इसे किचन काउंटर पर छोड़ देते हैं। उसके बाद लिया मैंने एक कढ़ाई, कढ़ाई में ऐड कर देते हैं तेल। तो यहाँ पर 100 एम एल तक तेल मैं इसमें ऐड कर दूँगी और तेल को गर्म होने देना है। तो तेल गर्म हो चुका है तो उसमें डालते हैं कुछ मसाले, जिसमें मैंने एक जावित्री का फूल ले लिया है, पाँच छः मैंने यहाँ पर लौंग ले लिए हैं, वन टीस्पून मैंने काली मिर्च ले लिया है, मैंने दो टुकड़े दालचीनी के ले लिए हैं, चार मैंने हरी इलायची लिया हुआ है, आधा टीस्पून ज़ीरा है और एक मैंने यहाँ पर चक्री का फूल ले लिया है। ये यहाँ पर ऐड कर देते हैं और इसका कलर चेंज होने देना है, लेकिन एकदम डार्क नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए। तो इसका हल्का कलर चेंज हो चुका है तो उसमें चॉप की हुई प्याज डाल देते हैं। तो दो मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे मैंने चॉप कर लिया है, वो डाल देना है। और अब इसे हमें गोल्डन ब्राउन कलर का भून लेना है। तो हमारी प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई है तो उसमें डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो वन एंड हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसे अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छी तरीके से भून लेना है। तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी हमारा भून चुका है तो उसमें डाल देते हैं टमाटर। दो मीडियम साइज़ के टमाटर है जिसे मैंने चॉप कर लिया है, ये डाल देना है। और अब टमाटरों को सॉफ्ट होने तक हमें भून लेना है। तो यहाँ पर टमाटर हमारे अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो उसमें डालते हैं कुछ मसाले, जिसमें मैंने धनिया पाउडर ले लिया है वन एंड हाफ टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून डाल देते हैं और गरम मसाला है ये भी वन टीस्पून है डाल देना है। ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून डाल देना है और यहाँ पर डाल देते हैं आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें इसमें मिला के भून लेना है। साथ ही यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं। तो मैरिनेशन में भी हमने नमक डाला था तो यहाँ पर थोड़ा ही नमक ऐड करना है। और अब इसे भूनना है तो थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि मसाले जले नहीं और अच्छे तरीके से भून जाए। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को भून लेना है। तो यहाँ पर देखिए मसाले हमारे अच्छी तरीके से भून चुके हैं। तो अब हम उसमें डाल देते हैं ये हमने जो मैरिनेट करके chicken रखा था, आधा घंटे हो चुके हैं, तो यहाँ पर ऐड कर देना है। और अब इस मसाले में मिलाकर इसे अच्छी तरीके से भूनना है। दही का पानी ड्राई होने तक और तेल अलग होने तक इसे अच्छी तरीके से भून लेना है।
तो यहाँ पर chicken हमारे अच्छी तरीके से भून गए हैं, तेल अलग हो चुका है और पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो इसे बहुत अच्छी तरीके से भूनना है और अब इसका फ्लेम जो है हमें स्लो कर देना है और स्लो करके इसका जो हीट है थोड़ा सा कम कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर इसका फ्लेम जो है स्लो कर दिया और इसका हीट जो है वो कम हो चुका है। तो अब हम इस पर रूम टेम्परेचर का दूध जो है वो डाल देना है। दूध ठंडा नहीं होना चाहिए, दूध गर्म नहीं होना चाहिए। तो आधा कप मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अगर दूध ज़्यादा गर्म होगा या इसका टेम्परेचर जो है Chicken का हाई होगा तो दूध जो है वो फट जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे स्लो करके और इसका मीडियम टेम्परेचर पर ही दूध ऐड किया है और उसे मिला लिया है। मिलाने के बाद जब थोड़ा सा इसमें बबल आने लगे तो आप इसमें आधा कप पानी ऐड कर दें। आप चाहें तो इसे पूरा दूध में ही बना सकते हैं, लेकिन दूध आप ज़रूर डालें क्योंकि दूध से जो है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसे अच्छी तरीके से मिला लें और अब इसे हमें कवर कर देना है और कवर करके इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पका लेना है ताकि chicken हमारे अच्छी तरीके से पक जाए। तो यहाँ पर पंद्रह पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो मैंने इसका लिड जो है वो हटा लिया है और आप देख सकते हैं कि कितना मज़े का हमारा ग्रेवी जो है वो बनकर तैयार हुआ है। एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट स्मूथ ग्रेवी हमारी ये बनी है। Chicken भी अच्छे तरीके से यहाँ पर पक चुके थे। तो अब हम उसमें डाल देते हैं वन टीस्पून भुनी और क्रश की हुई कसूरी मेथी और साथ ही हमें इसमें ऐड कर देना है हरी धनिया और अब इसे मिला लेना है अच्छी तरीके से। तो इसे मिलाने के बाद इसे हमें कवर कर देना है सिर्फ एक मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर और उसके बाद हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे सर्व कर लिया है। बहुत मज़े का हमारा chicken बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और मेरी वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.